Hello everyone, welcome to our stream. तो आज की क्लास में हम डिस्कस करने वाले हैं permutation and combination and my name is Sandeep Dubey. तो लास्ट की लास्ट क्लास में हमने कॉम्बिनेशन डिस्कस किया था, जिसमें हमने फैक्टोरियल्स के बारे में पढ़ा था और कॉम्बिनेशन के बारे में पढ़ा था, जिसमें हमने बेसिक्स और कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन डिस्कस किए थे। सिमिलरली आज की क्लास भी कुछ वैसी ही रहने वाली है। हम इसमें Permutation के बारे में पढ़ेंगे, Permutation का मीनिंग देखेंगे, बेसिक टाइप्स देखेंगे और इसके इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस देखेंगे कि किस प्रकार से आपको एग्जाम में क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। ठीक है, तो सबसे पहले मीनिंग से शुरू करते हैं कि Permutation का मीनिंग क्या होता है। तो Permutation का मीनिंग होता है total number of possible arrangement. ठीक है ना, मतलब कितने तरीकों से आप किसी चीज़ को अरेंज कर सकते हो उसे क्या बोला जाता है, Permutation. ठीक है, जैसे मान के चलो ये देखो मैंने आप, आपको एक एग्जांपल दी है एबीसी, ये तीन लेटर्स हैं, इनको मैं कितने तरीकों से अरेंज कर सकता हूँ, मतलब इनको आगे पीछे करके शफल करके कितने तरीकों से मैं अरेंज कर सकता हूँ, उसको क्या बोला जाता है, Permutation. तो कैसे अरेंज करेंगे हम, देखो एबीसी को मैं क्या लिख सकता हूँ, A C B, B A C, B C A, C A B and C B A. तो कितने मेथड बने हमारे पास, छः। तो ये जो छः अरेंजमेंट हमारे पास बने हैं, इन सिक्स अरेंजमेंट्स को हम क्या बोलेंगे, Permutation. यानी कि अगर मुझे तीन चीज़ों को एबीसी को अगर अरेंज करना है तो कितने Permutation बनेंगे, टोटल सिक्स बनेंगे, यानी कि सिक्स टोटल अरेंजमेंट बनेंगे। तो I hope आपको Permutation का मीनिंग समझ आया होगा कि Permutation का मीनिंग क्या होता है, total number of possible arrangements. ठीक है, तो टाइप्स की अगर हम बात करें तो टाइप्स कौन कौन सी आती है इसमें, देखो पहले बेसिक टाइप समझ लो क्या होती है, ऑल अरेंजमेंट, फिर आएगा सम अरेंजमेंट और फिर क्या आएगा हमारे पास रेपिटेशन ऑफ अल्फाबेट्स। तो देखो जब आप ये तीन चीजें समझ लोगे ना तो आपका जो बेसिक होगा ना Permutation का वो क्लियर हो जाएगा ऑटोमेटिकली। ठीक है, तो सबसे पहले इन तीन चीजों पे फोकस करना है, अगले क्वेश्चन हम बाद में करेंगे, पहले इन तीन चीजों पे हम मेनली फोकस करेंगे। ठीक है, तो चलिए शुरू करते हैं ऑल अरेंजमेंट के साथ। तो क्वेश्चन देखो किस प्रकार से पूछा जाता है ऑल अरेंजमेंट का। तो कुछ इस प्रकार से क्वेश्चन होता है कि आपको क्या बोल देता है कि in how many ways we can arrange a word Bikaner, कि कितने तरीकों से हम बीकानेर वर्ड को अरेंज कर सकते हैं। ठीक है, तो करना किस प्रकार है, देखो ये जो बीकानेर के अल्फाबेट्स है ना, जैसे B I K A N E R, मुझे इनको शफल करना है, इनको आगे पीछे करके अरेंजमेंट करने हैं। ठीक है ना, तो कैसे अरेंज करेंगे, बेसिक समझना, मैं आपको इसका कोई फॉर्मूला नहीं बताने वाला हूँ, पूरा Permutation हम बिना फॉर्मूले के करेंगे। ठीक है, वो जो एन पी आर वाले फॉर्मूले होते हैं वो हमने यूज नहीं करने हैं। तो बेसिक कंसेप्ट देखना, देखो सेवन हमारे पास अल्फाबेट्स है, तो मैंने क्या किया, इनको अरेंज करने के लिए सेवन पोजिशन चाहिए होंगी, तो ये मैंने सेवन पोजिशन बना दी यहाँ पे। ठीक है, सेवन अल्फाबेट्स को अरेंज करने के लिए कितनी पोजीशन बन गई मेरे पास, सेवन बन गई। समझ आ गया सभी को।
उसके बाद यहाँ पे देखो क्या होगा, पहली पोजीशन की बात करें तो पहली पोजीशन पे हमारे पास टोटल सेवन अल्फ़ाबेट्स हैं जो आ सकते हैं, ठीक है। मतलब कितने हमारे पास पॉसिबिलिटीज हैं, कितने अल्फ़ाबेट्स हमारे पास इस पोजीशन पे आ सकते हैं और वो कितने हैं, सेवन है, क्योंकि बीकानेर में टोटल अल्फ़ाबेट कितने होते हैं, सेवन। तो इन सात में से जो जो सेवन अल्फ़ाबेट आ सकते हैं यहाँ पे, इन सात में से कोई एक यहाँ पे फिक्स हो जाएगा, ठीक है। तो बचे कितने यहाँ पे, छः। तो दूसरी पोजीशन पे कितने अल्फ़ाबेट आ सकते हैं, छः आ सकते हैं, ठीक है। ऐसे ही तीसरी पोजीशन पे कितने अल्फ़ाबेट आएंगे, पांच। चौथी पे आ जाएंगे चार, यहाँ पे आ जाएंगे तीन, यहाँ पे दो और यहाँ पे एक, ठीक है। तो अगर आप ध्यान से देखो तो ये क्या बनता है हमारे पास, seven into six into five into four into three into two into one. तो ये क्या होता है हमारे पास, सेवन का फैक्टोरियल होता है। तो सेवन फैक्टोरियल क्या होता है, आपने इसको याद कर लिया होगा, लास्ट क्लास में मैंने आपको फैक्टोरियल्स बताए थे। तो आंसर क्या रहेगा इसका, फाइव जीरो फोर जीरो। समझ गए ना बात को? यानी कि जब भी आपने फैक्टोरियल अपना अपने क्या करना है, जब भी अरेंजमेंट के क्वेश्चन निकालने हैं तो फैक्टोरियल्स तो आपको कम से कम याद होने चाहिए, ठीक है। या तो आप इस तरीके से कर सकते हो, ये तो बेसिक था जैसे मैंने आपको बताया अभी कि कैसे अल्फ़ाबेट्स को हमने अरेंज करना होता है, पहली पोजीशन पे कैसे अल्फ़ाबेट बैठे, दूसरे पे कैसे बैठे, तीसरे पे कैसे बैठे, ठीक है ना। अब आपने किस प्रकार से करना है, जब भी आपको कोई वर्ड आएगा अरेंज करने के लिए तो आपने सिंपली क्या करना है, आपने नंबर ऑफ लेटर्स काउंट करने हैं, नंबर ऑफ अल्फ़ाबेट्स काउंट करने हैं। जितने भी अल्फ़ाबेट होंगे उतने का ही फैक्टोरियल आपका क्या रहेगा, आंसर रहेगा, ठीक है। जितने भी अल्फ़ाबेट होंगे उतने का ही फैक्टोरियल आपका क्या रहेगा जी, आंसर रहेगा। समझ आ गया सभी को? जैसे मान लो मेरे पास एक वर्ड है सुपर, ठीक है, मैं एक वर्ड लिख रहा हूँ यहाँ पे सुपर। तो आपसे अगर मैं पूछूं कि बताओ कितने तरीकों से मैं इसको अरेंज कर सकता हूँ, ठीक है, कितने तरीकों से मैं इसको अरेंज कर सकता हूँ, तो आपका आंसर क्या आएगा आपकी बार कि नंबर ऑफ लेटर्स तो कितने हैं, फाइव है, तो फाइव है तो फाइव का फैक्टोरियल कर दो, आंसर क्या रहेगा हमारे पास जी, वन ट्वेंटी, ठीक है। आंसर कितना आ जाएगा हमारे पास, वन ट्वेंटी। समझ आ गया ना? यानी कि जब भी ऑल अरेंजमेंट की बात होगी, ये जो क्वेश्चन है ये ऑल अरेंजमेंट का है। ऑल अरेंजमेंट मैं क्यों कह रहा हूँ इसको, क्योंकि जितने भी अल्फाबेट है मुझे सबको ही अरेंज करना था, ठीक है। तो जितने भी हमारे अल्फाबेट है मैंने सबको अरेंज किया है, तो आंसर आ गया मेरे पास पहले क्वेश्चन का फाइव जीरो फोर जीरो और दूसरे का कितना आया वन ट्वेंटी। क्लियर हो गया सभी को, ठीक है। जैसे कि और देखो मैंने एग्जाम्पल दे रखी है कि मान लो मेरे पास अगर वर्ड आ जाए बैंक्स, कि मुझे बैंक को अरेंज करना है, तो कितना आंसर आएगा, पांच अल्फाबेट्स हैं तो five factorial which is equal to one twenty. ऐसे ही अगर मान लो आपसे बोला जाए कि बताओ मुझे एजुकेशन वर्ड को अरेंज करना है, तो एजुकेशन को कैसे अरेंज करेंगे, एजुकेशन में कितने अल्फाबेट्स होते हैं, नाइन, ठीक है। तो आंसर क्या रहेगा मेरे पास, nine factorial which is equal to three six two double eight zero. समझ गए ना बात को, ठीक है। तो ये पहली टाइप थी हमारे पास ऑल अरेंजमेंट, कि अगर आपसे बोले कि सारे के सारे अल्फाबेट्स को आपने अरेंज करना है तो जितने नंबर ऑफ अल्फाबेट्स होंगे उतने का ही फैक्टोरियल आपका क्या बनेगा जी, आंसर। समझ गए ना। बाकी इसके जो भी और क्वेश्चन है वो आगे आ, आते जाएंगे, ठीक है, आपका कोई डाउट नहीं रहेगा इन तक। सेकंड देखो, सेकंड टाइप हमारे पास है सम अरेंजमेंट की।
अब सम अरेंजमेंट का मतलब क्या होता है कि कुछ अल्फ़ाबेट्स को मुझे अरेंज करना है, कुछ लेटर्स को अरेंज करना है, सबको नहीं करना, ठीक है। जैसे क्वेश्चन किस प्रकार से बोला जाता है कि in find how many four letter words can be made from a word dynamic, कि भाई मेरे पास एक वर्ड है डायनामिक, <clears throat> मेरे पास एक वर्ड है डायनामिक, तो बताओ इस डायनामिक वर्ड को के मैंने फोर लेटर वर्ड बनाने हैं, तो बताओ कितने अरेंजमेंट टोटल बनेंगे। How many four letter words can be made from a word dynamic. अब डायनामिक में टोटल सेवन लेटर होते हैं, लेकिन मुझे सेवन लेटर्स का वर्ड नहीं चाहिए, मुझे फोर लेटर के वर्ड चाहिए। मतलब इसमें से मुझे चार लेटर को उठाना है, फोर लेटर्स को उठाना है और एक वर्ड बनाना है, तो कितने ऐसे वर्ड्स बन सकते हैं ये आपसे पूछा गया है, ठीक है। तो यानी कि मुझे चार लेटर्स को अरेंज करना है, सिंपल सा फंडा है। तो सात में से चार लेटर्स को अरेंज करना है, तो क्या हो गया ये सम अरेंजमेंट। तो चार लेटर्स को अरेंज करने के लिए चार पोजीशंस बनेगी हमारे पास, इस प्रकार से चार पोजीशंस बन जाएँगी, ठीक है। तो पहली पोजीशंस पे कितने लेटर आ सकते हैं, कितने अल्फाबेट्स आ सकते हैं, यहाँ पे कितने टोटल सेवन, तो सात में से कोई भी आ सकता है एक, ठीक है। तो कितनी पॉसिबिलिटीज है हमारे पास यहाँ पे सेवन, ठीक है। तो एक फिक्स हो जाएगा, बचे कितने यहाँ पे दूसरी पोजीशंस के लिए सिक्स, तीसरी के लिए बचेंगे पांच और चौथी के लिए कितने बचेंगे चार। तो अगर मैं इन सबको मल्टीप्लाई कर देता हूं तो seven into six forty two into five two hundred and ten into four eight forty, तो आंसर आ जाएगा हमारे पास एट फोर्टी अरेंजमेंट्स या फिर एट फोर्टी वेज, ठीक है। यानी कि अगर आपने चार लेटर वर्ड, फोर लेटर का कोई वर्ड बनाना है तो चार लेटर्स को अरेंज करना होगा, तो चार पोजीशंस बनेंगी। पहली पोजीशंस पे सेवन लेटर आएंगे, दूसरी पे सिक्स आएंगे, तीसरी पे फाइव और चौथी पे चार। तो I hope आपको ये क्वेश्चन समझ आ गया होगा कि किस प्रकार से इस मैंने इस क्वेश्चन को करना है, समझ गए ना बात को, ठीक है। अब नेक्स्ट देखो, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है हमारे पास, how many three letter words can be made from a word education. कि बताओ कितने तीन लेटर वर्ड मैं बना सकता हूं, मेरे पास वर्ड क्या है एजुकेशन, ठीक है। तो एजुकेशन वर्ड से मुझे तीन लेटर वर्ड बनाना है, तो जल्दी से मुझे आंसर दो इस क्वेश्चन का कि इसका क्या आंसर रहेगा, ठीक है। ये क्वेश्चन आपके लिए है, शाबाश। जल्दी से मुझे बताओ कि एजुकेशन वर्ड से कितने थ्री लेटर वर्ड बन सकते हैं, ठीक है। एजुकेशन वर्ड से कितने थ्री लेटर वर्ड बन सकते हैं, जल्दी से इसका आंसर बताओ, जल्दी से आंसर बताओ इसका क्या आंसर रहेगा, कितने थ्री लेटर वर्ड बन सकते हैं एजुकेशन से, ठीक है। तो देखो थ्री लेटर वर्ड बनाने हैं तो थ्री पोजीशंस इस तरीके से बनाओगे आप। टोटल कितने लेटर हैं नाइन, ये कितने को काउंट करोगे तो नाइन। तो पहली पोजीशन पे नाइन लेटर आएंगे, दूसरी पे एट आ जाएंगे और तीसरे पे कितना आ जाएंगे सेवन। तो मुझे इनको क्या करना है मल्टीप्लाई। तो मल्टीप्लाई करने के बाद जो भी हमारा आंसर आएगा वो क्या रहेगा, टोटल अरेंजमेंट्स, ठीक है ना, कि कितने तीन लेटर वर्ड बना सकते हैं, कितने टोटल अरेंजमेंट ऐसे बन सकते हैं जिससे तीन लेटर वर्ड हमारे बन जाएं, वो कितने बनेंगे फाइव जीरो फोर। तो I hope आपको समझ आ गया होगा कि इन क्वेश्चंस को किस प्रकार से किया जाता है, ठीक है।
अब नेक्स्ट देखिए, अब आएगी हमारे पास थर्ड टाइप। थर्ड टाइप क्या है? थर्ड है हमारे पास रेपिटेशन ऑफ अल्फाबेट्स। और ये टाइप जो है वो आज कई स्टूडेंट्स का डाउट भी होगा, जो, जो जिन्होंने पहले पूछा या पूछना होगा वो इसमें आपका कवर हो जाएगा। देखो अगर मान लो कोई वर्ड रिपीट हो रहा हो तो उसको किस प्रकार से करना है, ठीक है। अगर कोई अल्फाबेट रिपीट हो रहा हो तो थर्ड टाइप क्या थी हमारे पास, रेपिटेशन ऑफ अल्फाबेट। और यहाँ पे भी क्या है, अल्फाबेट क्या हो रहा है, रिपीट हो रहा है। ये देखो सी दो बार रिपीट हो रहा है, एस देखो तीन बार रिपीट हो रहा है, ठीक है। तो जब रेपिटेशन आ जाए अल्फाबेट्स में तब किस प्रकार से क्वेश्चन किए जाते हैं, हमने क्या करना है बच्चे, ध्यान से समझना इसको कि देखो सक्सेस में टोटल कितने लेटर है, सेवन, सेवन लेटर है कि नहीं। तो मैंने क्या किया यहाँ पे सेवन फैक्टोरियल लिख दिया, समझ आ गया। जितने टोटल लेटर थे मैंने क्या किया उतने का फैक्टोरियल लिख दिया, जो कि हमने पहले सीखा था उसी तरीके से, ठीक है। उसके बाद एक्स्ट्रा चीज आपने क्या करनी है, अगर कोई लेटर रिपीट होता है, ठीक है, अगर कोई लेटर रिपीट होता है तो आपने क्या करना है, जितनी बार वो रिपीट होगा उतने का ही फैक्टोरियल आपने डिवाइड करना है। जैसे ऐसे देखो तीन बार रिपीट हो रहा है तो आप डिवाइड करोगे थ्री फैक्टोरियल, है ना। ऐसे देखो सी दो बार रिपीट हो रहा है तो आप डिवाइड क्या करोगे टू फैक्टोरियल। अगर कोई चीज चार बार रिपीट होती तो आप क्या किससे डिवाइड करते हैं, फोर फैक्टोरियल से, ठीक है ना। तो आंसर क्या रहेगा इसका, सेवन फैक्टोरियल यानी कि फाइव जीरो फोर जीरो और डिवाइड बाय थ्री फैक्टोरियल होता है सिक्स और टू फैक्टोरियल होता है टू। इसको आप सोल्व करोगे तो आंसर कितना बनेगा बच्चे हमारा फोर ट्वेंटी, ठीक है। ऐसे ही देखो नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास, in how many ways we can arrange a word Mississippi, ठीक है। तो ये क्वेश्चन देखो आपको प्लस वन में भी काफी दिखा होगा जिन्होंने मैथ पढ़ा है प्लस वन में, ठीक है। तो इसको कैसे अरेंज करेंगे, सबसे पहले टोटल वर्ड देखो कितने हैं हमारे पास, इलेवन, तो इलेवन का फैक्टोरियल आ जाएगा यहाँ पे, ठीक है। और डिवाइड किससे करोगे, देखो आई की बात करें तो चार बार रिपीट हो रहा है, ये देखो तीन और ये चार, तो डिवाइड बाय फोर फैक्टोरियल, ठीक है। उसके बाद एस देखो चार बार रिपीट हो रहा है, दो और दो चार, तो मल्टीप्लाई बाय फिर चार का फैक्टोरियल, ठीक है। पी देखो दो बार रिपीट हो रहा है तो फिर से क्या करोगे, मल्टीप्लाई बाय टू फैक्टोरियल, ठीक है। तो इसको जब आप सोल्व करोगे तो आपका आंसर निकल आएगा, ठीक है। जब आप इनको सोल्व करोगे तो आपका आंसर निकल आएगा, ठीक है। इलेवन फैक्टोरियल आपको नहीं पता है तो आप ऐसा करना, इसको ऐसे कर लियो, इलेवन इंटू टेन, ठीक है, into nine into eight into seven factorial क्या होता है, फाइव जीरो फोर जीरो, ठीक है। सेवन फैक्टोरियल ऐसे लिख दियो फाइव जीरो फोर जीरो, समझ गए ना बात को। इस प्रकार से आप कर लेना इसको। तो और डिवाइड जब आप करोगे तो ये नीचे 24 आएगा, 24 आएगा, 2 आएगा, तो 24 से ये देखो 3 से कैंसिल और यहाँ पे 8 से कैंसिल, और 3 इंटू थ्री क्या हो गया, 9 हो गया।
तो देखो कुछ इस प्रकार से कैंसिल हो गया कि नहीं। ऐसे ये 24 8 से कैंसिल होगा, 8 इंटू थ्री, और ये 3 से 3 कैंसिल हो जाएगा। उसके बाद ये जो 16 है हमारे पास, 8 इंटू टू सिक्सटीन, तो ये यहाँ पे कैंसिल हो जाएगा जब आप इसको कैंसिल आउट करोगे। 16 इंटू थ्री फोर्टी एट, ठीक है, 2 कैरी, उसके बाद 16 इंटू वन सिक्सटीन, एट कैरी, और ये 5 से कैंसिल हो जाएगा। उसके बाद 315 गुना 11 गुना 10, ये आपका क्या रहेगा, आंसर रहेगा, ठीक है। इसको जब आप सोल्व करोगे तो 0 आपका आंसर रहेगा कुछ 0 5 6 4 3, तो इस प्रकार से आपका आंसर आ जाएगा, ठीक है। कैलकुलेशन आप देख लेना, करने का तरीका कैसे है ये आपको समझ आना चाहिए प्रॉपरली, ठीक है ना। तो ये कुछ इस तरीके से हम क्वेश्चन निकाल सकते हैं, ठीक है। हमने क्या सीखा है अभी तक कि अगर सारे के सारे अरेंजमेंट करने के लिए बोले तो जितने अल्फाबेट होंगे उतने का ही फैक्टोरियल आंसर होगा, ठीक है। और अगर कोई लेटर रिपीट हो रहा होगा तो आप क्या करोगे, जो लेटर जितनी बार रिपीट होता है डिवाइड बाय उतने का ही फैक्टोरियल। क्लियर हो गया। अब ये जो तीन चीजें हमने सीखी हैं इनका यूज हम आगे क्वेश्चंस में करने वाले हैं अब, ठीक है। जैसे कि देखो पहले टाइप क्वेश्चन का देखो क्या है हमारे पास यहाँ पे, वोवल ऑलवेज कम टुगेदर, ठीक है, vowel always come together, first type कह लो या फोर्थ टाइप कह लो, बात एक ही है, ठीक है। अब यहाँ पे क्या आया है, वोवल्स ऑलवेज कम टुगेदर। तो आपको क्या बोल दिया क्वेश्चन में, in how many ways we can arrange a word factorial in such a way that vowels always come together. अब एक चीज समझना, जरूरी नहीं है कि क्वेश्चन में हर बार वोवल्स को ही एक साथ बिठाने के लिए कहे, वो किसी को भी एक साथ अरेंज करने के लिए आपको कह सकता है, चाहे वो ह्यूमन हो, है ना, मैन वुमेन को एक साथ अरेंज करने के लिए कह सकता है, बुक्स को एक साथ अरेंज करने के लिए कह सकता है, टेबल्स को एक साथ अरेंज करने के लिए कह सकता है। तो सिर्फ वोवल्स की बात नहीं हो रही यहाँ पे, ठीक है। और उसके ऊपर हम सारे क्वेश्चन भी करने वाले हैं, डोंट वरी। बस करना कैसे है थोड़ा ध्यान से समझिए इसको। जैसे मान लो मेरे पास एक वर्ड है फैक्टोरियल, और मुझे फैक्टोरियल को क्या करना है, इस तरीके से अरेंज करना है कि वोवल्स हमेशा साथ रहें। तो पहले तो आपको वोवल्स का पता होना चाहिए कि वोवल कौन कौन से होते हैं। तो वोवल्स होते हैं ए ई आई ओ यू, ठीक है। ये जो 26 अल्फाबेट्स होते हैं उनमें 5 क्या होते हैं, वोवल। तो इन फैक्टोरियल में हमने देखना है कि इस फैक्टोरियल में कितने वोवल्स हैं। तो वोवल कौन कौन से हैं, ए ओ आई एंड ए। तो मैंने यहाँ पे लिख दिया ए ओ आई ए। और कॉन्सोनेंट कौन से हैं, F C T R L. तो F C T R L मैंने क्या लिख दिया, कॉन्सोनेंट लिख दिए, ठीक है। अब आपने क्या करना है कि जिसको भी आपने एक साथ अरेंज करना है, कोई भी अगर आपने वोवल्स को या किसी भी चीज़ को अगर एक साथ अरेंज करना है तो उसको आपने क्या करना है, हमेशा क्या अज्यूम करके चलना है जी, वन। उसने आपको, आपने उन, उन चीज़ों को हमेशा क्या अज्यूम करके चलना है, वन। क्लियर हो गया। तो अगर आप इसको वन अज्यूम करके चलते हो तो ये रहेगा टू, ये रहेगा थ्री, ये रहेगा फोर, ये रहेगा फाइव एंड ये रहेगा सिक्स। तो टोटल कितने आ गए मेरे पास, सिक्स आ गए ना लेटर। तो यहाँ पे लिख दिया मैंने सिक्स फैक्टोरियल। तो यहाँ तक समझ आ गया होगा आपको। मैं क्या कह रहा हूँ कि जिसको भी आपने एक साथ अरेंज करना है उसको आपने अज्यूम कर लेना है वन। तो ये रहेगा टू थ्री फोर फाइव सिक्स, तो सिक्स फैक्टोरियल आ गया यहाँ पे।
उसके बाद ये जो चार मेरे पास वोवल्स हैं ये आपस में भी अरेंज हो सकते हैं, आगे पीछे हो सकते हैं, रहेंगे तो एक साथ ही लेकिन आपस में अरेंज होते रहेंगे। तो चार वोवल हैं तो मल्टीप्लाई किससे करोगे, चार फैक्टोरियल से, ठीक है। चार वोवल हैं तो मल्टीप्लाई किससे होगा, चार फैक्टोरियल से। और उसके बाद लास्ट में आपने क्या देखना है कि अगर कुछ रिपीट हो रहा हो तो वो डिवाइड भी करना है। पीछे अभी हमने क्या सीखा था कि अगर कोई लेटर रिपीट होता है तो वो डिवाइड होगा। जैसे ए देखो दो बार रिपीट हो रहा है तो डिवाइड बाय टू का फैक्टोरियल, डिवाइड बाय टू का फैक्टोरियल। तो यहाँ पे क्या आ जाएगा मेरे पास, देखो टू फैक्टोरियल टू होता है, फोर फैक्टोरियल ट्वेंटी फोर, तो ट्वेंटी फोर से कैंसिल होगा ये तो ट्वेल्व बचेगा, ठीक है। तो सिक्स फैक्टोरियल रहेगा seven twenty, seven twenty into twelve कितना होता है एट सिक्स फोर जीरो, ठीक है। जिनको समझ नहीं आया है मैं एक बार फिर से रिपीट कर देता हूं ताकि आपको अच्छे से समझ आ जाए इसका। मैंने क्या किया, फैक्टोरियल्स में ये जो फैक्टोरियल वर्ड था उसमें जितने भी वोवल थे वो मैंने अलग कर दिए। तो ये वोवल मैंने अलग कर दिए, कितना आया ए ओ आई ए और F C T R L consonant अलग हो गए, ठीक है। तो जिनको आपने एक साथ रखना है उसको हम क्या अज्यूम करके चलेंगे यहाँ पे वन, जिनको एक साथ रखना है उसको अज्यूम करके चलेंगे हम वन। उसके बाद कॉन्सोनेंट्स कौन कौन से, टू थ्री फोर फाइव सिक्स, ठीक है। तो छह टोटल लेटर हैं, तो छः छः का फैक्टोरियल क्या रहेगा, अरेंजमेंट रहेंगे इनके। उसके बाद ये जो वोवल्स हैं ये आपस में अरेंज हो सकते हैं, तो फोर वोवल हैं तो क्या रहेगा फोर फैक्टोरियल, तो मल्टीप्लाई बाय फोर फैक्टोरियल कर दिया। उसके बाद ए रिपीट हो रहा है दो बार तो डिवाइड बाय टू फैक्टोरियल। उसके बाद इसको सोल्व किया हमने, ये आपके सामने है, तो आंसर क्या रहा हमारे पास एट सिक्स फोर जीरो। समझ आ गया होगा अब आपको सभी को, ठीक है। अब नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट क्वेश्चन ये वाला आपने करना है, ठीक है। <coughs> सॉरी, ये वाला क्वेश्चन अब आपने करना है। मुझे बताइए इसका क्या आंसर रहेगा। आपको क्या बोला गया है, in how many ways we can arrange the word Bikaner so that vowels always come together. कि बताओ कितने तरीकों से मैं बीकानेर वर्ड को अरेंज कर सकता हूं कि जो वोवल्स है वो हमेशा क्या रहने चाहिए, साथ साथ रहने चाहिए। तो जल्दी से मुझे इसका आंसर बताइए कि इसका आंसर क्या रहेगा। बड़ा आसान सा क्वेश्चन है, ठीक है। जल्दी से आंसर बताइए, जल्दी से मुझे इसका आंसर बताइए कि इसका आंसर क्या रहेगा हमारे पास। जल्दी से क्या रहेगा इसका आंसर मुझे फटाफट एक बार बता दीजिए। बीकानेर मेरे पास वर्ड है, इसका क्या आंसर रहेगा मुझे फटाफट बताइए।
बीकानेर वर्ड है, क्या आंसर रहेगा? तो I hope आप सभी ने आंसर इसका निकाल दिया होगा, अपनी नोटबुक के ऊपर आपने आंसर निकाल दिया होगा। तो इसको एक बार देखो चेक कर लेते हैं। तो ये रहा हमारे पास बीकानेर में आई, ए और ई, ये क्या है हमारे पास वोवल्स है, तो इनको एक साथ रख लिया, बी के एन और कॉन्सोनेंट है, इनको एक साथ रख लिया, ठीक है। तो जो हमारे वोवल्स हैं उसको हम वन एज्यूम करके चलेंगे, तो ये टू थ्री फोर फाइव हो गया, यानी कि फाइव फैक्टोरियल, और मल्टीप्लाई बाय, देखो ये आपस में तो अरेंज हो ही सकते हैं आई ए ई, तो क्या बनेगा ये थ्री फैक्टोरियल, तो five factorial one twenty, three factorial क्या होता है सिक्स, तो आंसर रहेगा सेवन ट्वेंटी। क्लियर हो गया सभी को, ठीक है ये। अब नेक्स्ट देखिए ये वाला क्वेश्चन देखो, अब हमारे पास जो नेक्स्ट मैंने लिखा हुआ है नीचे कि three married couple go to party, इसको ध्यान से समझना, three married couple go to party, और इसके नीचे मैंने दो क्वेश्चन दिए कि किस तरीके से आपको किस किस तरीके से आपको क्वेश्चन पूछ पूछ सकता है वो, ठीक है। तो पहला क्वेश्चन क्या है, in how many ways spouse must sit next to each other, कि बताओ कितने तरीकों से जो हस्बैंड वाइफ है वो एक साथ बैठे, बताओ इसके कितने अरेंजमेंट बनेंगे। एंड सेकंड है हमारे पास in how many ways all women sit sit together, कि कितने अरेंजमेंट ऐसे बनेंगे कि सारी की सारी वुमेन जो है वो साथ रहेंगे, साथ बैठे, ठीक है। तो कैसे करना है इस क्वेश्चन को, मैं आपको सोल्यूशन पे लेके चलता हूँ सीधा इसके। तो पहला क्वेश्चन जो था हमारे पास तीन मैरिड कपल है, तो तीन मैंने मैरिड कपल लिख दिए। उसके बाद आपको क्या बोला हुआ है कि इनको एक साथ बिठाना है, स्पाउस को एक साथ बिठाना है, मतलब हस्बैंड वाइफ क्या रहेंगे, एक साथ रहेंगे, मैन वुमेन एक साथ बैठेंगे। तो एक देखो एक कपल ये हो गया, एक कपल ये हो गया हमारे पास, और एक कपल ये हो गया। तो मुझे पता है कि जिनको मुझे साथ बिठाना होता है उसको मैं क्या मान के चलता हूँ, वन मान के चलता हूँ, समझ गए ना बात को। तो इसको भी वन मान लिया, इसको भी वन मान लिया, इसको भी वन मान लिया, तो टोटल कितने पेयर बन गए हमारे पास, थ्री, ठीक है। तो मैंने क्या लिख दिया यहाँ पे, थ्री फैक्टोरियल, समझ आ गया, मैंने यहाँ पे क्या लिख दिया, थ्री फैक्टोरियल। उसके बाद देखो ये जो मैन और वुमेन है, ये जो मैन और वुमेन है ये आपस में भी तो उल्टा रिवर्स हो सकते हैं ना, वुमेन और मैन भी हो सकता है, आपस में अरेंज कर सकते हैं। तो इन दो लोगों का अरेंजमेंट का क्या बनेगा, टू फैक्टोरियल, इन दो का अरेंजमेंट का क्या बनेगा, टू फैक्टोरियल, और इनका भी क्या बन जाएगा, टू फैक्टोरियल, ठीक है। तो जब आप इनको मल्टीप्लाई करोगे तो आंसर क्या रहेगा हमारे पास, फोर्टी एट। जब आप इनको मल्टीप्लाई करोगे तो हमारा आंसर क्या आ जाएगा यहाँ पे, फोर्टी एट। क्लियर हो गया सभी को, बड़ा आसान सा क्वेश्चन था, आई होप आपको समझ आया होगा। सेकंड क्या कहता है हमको कि आपको बोला गया था कि बताओ कितने तरीकों से अरेंजमेंट करें इन तीनों कपल को कि जो सारी वुमेन है वो एक साथ बैठे। वुमेन क्या होनी चाहिए, एक साथ। तो वुमेन को मैंने देखो डब्ल्यू डब्ल्यू डब्ल्यू, सारी वुमेन को मैंने एक साथ रख लिया और ये मैन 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 हो गया, ठीक है। तो काउंट करना शुरू करेंगे तो वन टू थ्री एंड फोर, ठीक है। अब एक चीज देखो यार, कई बार स्टूडेंट क्या करते हैं, कुछ इस तरीके से कर देते हैं कि अगर वुमेन एक साथ बैठी हैं, जैसे देखो ये वुमेन एक साथ बैठी है तो मैन भी एक साथ ही बैठे हैं, तो इनको भी एक मान लेते हैं, ठीक है, इसको भी एक मान लेते हैं और इसको भी एक मान लेते हैं, जो कि सरासर गलत होगा आपका, ठीक है। याद रखना क्वेश्चन में बोला गया है कि वुमेन को एक साथ बिठाना है, ऐसी कोई इन्फॉर्मेशन नहीं है कि मैन को भी एक साथ बिठाना है, ठीक है। तो ये अरेंजमेंट कुछ इस प्रकार से भी हो सकता है कि इस मैन को यहाँ से हटा के मैं यहाँ यहाँ बिठा दूँ। देखो man women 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 man man, तो वुमेन अभी भी साथ है लेकिन मैन अलग अलग है अभी, ठीक है। तो सारे मैन को आपने अलग अलग लिखना है और वुमेन को एक लिखना है, समझ गए ना। अगर वुमेन को एक साथ बिठाना है तो वुमेन को क्या लिखना है आपने, वन लिखना है, यहाँ पे टू, यहाँ पे थ्री, यहाँ पे फोर, तो फोर फैक्टोरियल रहेगा। और ये जो वुमेन्स हैं, ये ये जो वुमेन है ये आपस में भी रिपीट हो सकती हैं, अरेंज हो सकती हैं, तो क्या बनेगा, मल्टीप्लाई बाय थ्री फैक्टोरियल। तो फोर फैक्टोरियल हो गया ट्वेंटी फोर, थ्री फैक्टोरियल कितना हो गया सिक्स, तो आंसर रहेगा हमारे पास वन फोर्टी फोर। क्लियर? तो आई होप आपको समझ आ गया होगा कि किस तरीके से इन क्वेश्चंस को किया जाता है, ठीक है। अगर आपको अभी भी कोई डाउट है तो वीडियो को रिवाइंड करो, है ना, थोड़े पीछे करके फिर से एक बार इसको देखो ताकि आपको प्रॉपर समझ आए कि किस तरीके से इसको किया जाता है, ठीक है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए। नेक्स्ट क्वेश्चन थोड़ा सा डिफरेंट है पहले जैसे से, कि आपको क्या बोल दिया आपकी बार उसने, in how many ways we can arrange a word tribes, कि बताओ कितने तरीकों से मैं वर्ड ट्राइब को अरेंज कर सकता हूं कि वोवल्स नेवर कम टुगेदर, कि जो वोवल्स हैं वो कभी भी एक साथ नहीं होने चाहिए। कि बताओ कितने तरीकों से हम ट्राइब वर्ड को अरेंज करें कि कोई भी जो वोवल है वो एक साथ ना हो, ठीक है। लेकिन देखो अभी लास्ट क्वेश्चन हमने जो करे हैं वो क्या थे, वोवल्स कम टुगेदर, ठीक है। और ये वाला कौन सा है, वोवल्स नेवर कम टुगेदर। तो कैसे कर सकते हैं हम इसको, देखो अगर मुझे नेवर कम टुगेदर वाला केस निकालना है तो मैं उसको कैसे निकालूंगा कि जो भी मेरे टोटल केस होंगे उसमें से माइनस क्या कर दूंगा मैं, कम टुगेदर। ध्यान से समझना इसको। अगर मैं आपको ये कहूं कि बताओ वोवल नेवर कम टुगेदर निकालो, तो हम क्या करेंगे, total cases minus come together, ठीक है, total cases minus come together. Clear हो गया ना सभी को? तो इसको कैसे सॉल्व किया जाएगा, देखो ट्राइब्स की बात करें तो टोटल केस कितने बनेंगे, छह हमारे पास लेटर हैं तो छह लेटर का कितना बनता है, सिक्स फैक्टोरियल। छह लेटर का कितना बनता है, सिक्स फैक्टोरियल। समझ आ गया सभी को? ऐसे ही देखो जो वोवल कम टुगेदर वाला केस होता है उसमें देखो कैसे निकलेगा ये, कि आई और ई तो देखो ये हमारे पास वोवल आ गए, और कॉन्सोनेंट क्या है, टी आर बी एस, तो टी आर बी एस ये चार अलग से हो गए और इनको हमने क्या मान लिया, वन मान लिया, तो टोटल हो गए पांच, तो पांच फैक्टोरियल, और ये आपस में अरेंज हो सकते हैं तो इंटू टू फैक्टोरियल। तो इसको जब आप सोल्व करोगे तो सेवन ट्वेंटी माइनस टू फोर्टी, ठीक है, आंसर क्या रहेगा फोर एट्टी। मैं फिर से बता दूं, ये जो क्वेश्चन है वोवल नेवर कम टुगेदर, ये दो चीजों से बना है, एक तो ऑल अरेंजमेंट और माइनस वोवल्स कम टुगेदर, ठीक है। ऑल अरेंजमेंट पहली टाइप जो मैंने आपको करवाई है और माइनस वोवल कम टुगेदर अभी लास्ट हम करके हटे हैं, ठीक है। तो दोनों क्वेश्चन दो तरीके से दो करके माइनस कर देना आपने, ठीक है, दो तरीके से इस क्वेश्चन को निकाल के फिर दोनों को सब्ट्रैक्ट कर देना है, आंसर आएगा आपका फोर एट्टी। क्लियर हो गया? ये ऐसे क्वेश्चन आपको और भी काफी मैं दे दूंगा जब जब आपको मैं पीडीएफ दूंगा, ठीक है। अब नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके पास वोवल्स ऑक्यूपाई ऑड पोजीशन, ठीक है। अब इस क्वेश्चन को करने से पहले मैं आपको एक चीज बता दूं कि देखो जैसे वन फैक्टोरियल वन होता है, ठीक है, टू फैक्टोरियल हमारे पास टू होता है, ये आप सभी को पता ही है। ऐसे बच्चे क्या करते हैं कई बार, मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि आप, आप भी करोगे सारे, लेकिन कई बार सारे क्या करते हैं बच्चे, कई बार जल्दबाजी में थ्री फैक्टोरियल को भी थ्री लिख देते हैं, कैलकुलेशन में थ्री फैक्टोरियल की जगह पे सीधा थ्री लिख देते हैं। तो ये गलती बच्चे आपने किसी ने भी नहीं करनी है। थ्री फैक्टोरियल क्या होता है, सिक्स होता है। इसीलिए मैंने काफ़ी हर एक चीज़ को बार बार लिख के आपको बताया है ताकि आपकी ये गलती ना हो, ठीक है। चलिए अब नेक्स्ट देखिए। नेक्स्ट है हमारे पास वोवल्स ऑक्यूपाई ऑड पोजीशंस, यानी कि अब की बार जो वोवल्स है वो ऑड पोजीशंस पे आ रहे हैं, ठीक है। तो कैसे करना है आपने इस क्वेश्चन को, आपको क्या बोल दिया है कि in how many ways we can arrange a word dynamic so that all vowels occupy odd positions. Dynamic word है मेरे पास कि बताओ इसको मैं कितने तरीकों से अरेंज करूं कि जितने भी वोवल्स हैं वो किस किस में आने चाहिए, ऑड पोजीशंस पे। ऑड पोजीशंस क्या होती है, one three five seven nine eleven, इन्हें बोला जाता है ऑड पोजीशंस, ठीक है। तो डायनामिक में टोटल सेवन लेटर्स होते हैं, तो अगर सेवन लेटर्स हैं तो सेवन पोजीशंस भी रही होंगी, ठीक है। तो मैंने ये देखो सेवन पोजीशंस बना ली, one two three four five six और सेवन, ठीक है। उसके बाद मैंने वोवल देखे कौन से हैं और कॉन्सोनेंट देखे कौन से हैं। तो कॉन्सोनेंट है D Y N M C और वोवल्स है ए और आई, ठीक है। तो जब भी आपको ऐसा क्वेश्चन आए कि वोवल्स को आपने ऑड पोजीशंस पर रखना है तो कोई फॉर्मूला नहीं लगाना, एक ही लाइन का क्वेश्चन होता है ये। पहले आपने क्या करना है, जितने भी आपके पास कॉन्सोनेंट्स होंगे आपने उनको अरेंज कर देना है, ठीक है। जैसे D Y N M C ये क्या है, कॉन्सोनेंट्स हैं, तो मुझे इनको अरेंज करना है सबसे पहले। तो पांच कॉन्सोनेंट हैं, पांच कॉन्सोनेंट्स को अरेंज करने के लिए क्या आएगा, फाइव फैक्टोरियल। पांच कॉन्सोनेंट्स को अरेंज करने के लिए क्या आ जाएगा यहाँ पे, फाइव फैक्टोरियल, ठीक है। तो ये काम तो हमारा हो गया, ये तो हो गए सारे अरेंज, ठीक है। उसके बाद पहला वोवल अगर अंदर जाएगा तो देखो ऑड पोजीशन यही होती है ना, वन थ्री फाइव और सेवन, ठीक है। तो मतलब वोवल्स के लिए चार पोजीशंस रिजर्व्ड है, रिजर्व्ड है, ठीक है। तो पहला वोवल जब अंदर जाएगा तो उसके लिए कितनी पोजीशंस बचेंगी मेरे पास, चार पोजीशंस होंगी, ठीक है। तो पहले वोवल के लिए चार पोजीशंस, ठीक है। अब चार में से किसी एक पे ये बैठ जाएगा तो दूसरे वोवल के लिए कितनी पोजीशंस बचेंगी, तीन। तो तीन मैंने यहाँ पे लिख दिया, ठीक है। तो four into three into five factorial, ये क्या रहेगा इस क्वेश्चन का आंसर, समझ गए, ये क्या रहेगा इस क्वेश्चन का आंसर रहेगा, ठीक है। मैं इसको एक बार फिर से रिपीट कर देता हूं ताकि आपको अच्छे से समझ आ जाए। आपको बोला क्या हुआ था कि बताओ डायनामिक वर्ड को कितने तरीकों से मैं अरेंज करूं कि वोवल जो है वो ऑक्यूपाई करे ऑड पोजीशंस। तो ऑड पोजीशन देखो सात पोजीशंस में से वन थ्री फाइव और सेवन ये ऑड पोजीशंस हैं वोवल्स के लिए रिजर्व्ड। उसके बाद कॉन्सोनेंट्स है D Y N M C और वोवल कौन से हैं, ए और आई। तो मैंने क्या किया, सबसे पहले कॉन्सोनेंट्स को अरेंज किया है, पांच कॉन्सोनेंट्स है तो फाइव फैक्टोरियल आएगा, ठीक है। उसके बाद वोवल्स को कैसे अरेंज करेंगे, देखो पहला वोवल अंदर जाएगा तो चार पोजीशंस है तो चार लिख दिया यहाँ पे।
दूसरा वोवल अंदर जाएगा तो कितनी पोजीशंस है, तीन पोजीशंस, तो तीन लिख दिया, तो वोवल भी दोनों चले गए अंदर, ठीक है। तो कितना आंसर आया हमारे पास, four into three into five factorial, यानी कि twelve into one twenty which is equal to one four four zero, ठीक है, चौदह सौ चालीस। तो I hope आपको ये वाला क्वेश्चन भी समझ आ गया होगा। अगर ये क्वेश्चन आपको समझ आ चुका है तो नेक्स्ट क्वेश्चन अब आपने करना है, ठीक है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन के ऊपर है, जल्दी से मुझे इसका आंसर दीजिए कि इसका आंसर क्या रहेगा। आपको बोला गया है in how many different ways the letters of the word machine be arranged in such a way that vowels occupy odd positions. ये बताओ कितने तरीकों से मैं मशीन वर्ड को अरेंज कर सकता हूं कि जो वोवल्स हैं वो हमेशा क्या कहाँ होने चाहिए, ओड पोजीशंस पे। समझ गए ना बात को? तो जल्दी से इस क्वेश्चन का मुझे आंसर दीजिए। मशीन में जितने भी हमारे वोवल्स हैं सबको ओड पोजीशंस पे मुझे रखना है, ठीक है। जल्दी से मुझे आंसर दीजिए इस क्वेश्चन का, जल्दी से आंसर दीजिए, क्या आंसर रहेगा इसका। ऑप्शन आपके पास है दो सौ दस, five seventy six, one four four, one seven two eight, ठीक है। नोटबुक जो आपके पास है जल्दी से आंसर निकालो, फटाफट खुद करने की कोशिश करो। देखो जब तक खुद नहीं करोगे तब तक मैथ का आना पॉसिबल नहीं है, प्रैक्टिस आपको खुद ही करनी पड़ेगी, ठीक है। मैथ जो है जी सारा का सारा प्रैक्टिस ओरिएंटेड है, जितनी ज़्यादा प्रैक्टिस करोगे उतना आपका कॉन्फिडेंस बिल्ड होगा। तो I hope आप सभी ने इसका आंसर निकाल लिया होगा। तो मैं भी इसको सॉल्व करने की कोशिश करता हूँ। यहाँ पे देखो मशीन है तो सेवन लेटर होंगे, two three four five six and seven, ठीक है। तो वोवल्स के लिए वन थ्री फाइव और सेवन ये हो गया रेंज, ठीक है। उसके बाद कॉन्सोनेंट कौन कौन से हैं, एम सी एच एन, और वो वोवल कौन कौन से हैं हमारे पास, ए आई और ई, ठीक है। चार कॉन्सोनेंट हो गए और पांच तीन क्या है वोवल है। तो ये जो चार कॉन्सोनेंट्स है पहले इनको अरेंज करेंगे, तो इनको अरेंज करेंगे तो कितना आएगा हमारे पास, फोर फैक्टोरियल, ठीक है। उसके बाद क्या करेंगे हम, पहला वोवल अंदर जाएगा तो पहले वोवल के लिए कितनी पोजीशंस होंगी, चार, चार लिख दिया। दूसरे के लिए कितनी हो जाएंगी, तीन, और तीसरे के लिए कितनी हो जाएंगी, दो। तो इसको जब आप सोल्व करोगे तो फोर फैक्टोरियल क्या होता है, ट्वेंटी फोर, ठीक है, फोर फैक्टोरियल होता है ट्वेंटी फोर, और ये यहाँ पे four into three into two कितना हो गया, ट्वेंटी फोर। तो twenty four into twenty four square बन गया हमारे पास। तो आंसर क्या रहेगा यहाँ पे, फाइव सेवेंटी सिक्स। तो आंसर क्या रहेगा यहाँ पे हमारे पास, फाइव सेवेंटी सिक्स। तो I hope आप सभी को समझ आ गया होगा ये क्वेश्चन, ठीक है। एक और क्वेश्चन करो, सेम टू सेम सेम वाला क्वेश्चन है ये भी। क्या आपको क्या बोल दिया, in how many different ways the letter of the word detail be arranged in such a way that vowels occupy only the odd positions. कि कितने तरीकों से मैं वर्ड डिटेल को अरेंज कर सकता हूं कि जो वोवल्स है वो हमेशा ही कहाँ होने चाहिए, ओड पोजीशंस पे। समझ गए बात को? तो जल्दी से इसका मुझे आंसर बताइए कि इसका आंसर क्या रहेगा।
जल्दी से बताइए क्या आंसर रहेगा इसका। ऑप्शन आपके पास है 32, 48, 36 एंड 578। 30, 32 है, 48 है, 36, 578। जल्दी से आंसर निकालिए। डिटेल वर्ड को मुझे इस तरीके से अरेंज करना है कि वोवल जो है वो हमेशा कहाँ रहने चाहिए, ओड पोजीशंस पे। जल्दी से मुझे आंसर बताइए कि इसका क्या आंसर रहने वाला है। जल्दी से बताइए इसका क्या आंसर रहेगा। बड़ा आसान सा क्वेश्चन है, बिल्कुल इजी क्वेश्चन है, जल्दी समझ आई होप आपको समझ आ गया होगा कि क्वेश्चन को करना किस प्रकार से है। तो देखिए किस प्रकार से करना है। देखो अगर हम बात करें डिटेल में तो छह लेटर होते हैं, one two three four five and six। तो वोवल्स के लिए ये रिजर्व प्लेसेस हैं वन थ्री फाइव। अब कॉन्सोनेंट कौन कौन से हैं, डी टी एंड एल, और वोवल कौन कौन से हैं, ई ए और आई। ठीक है, तो पहले मुझे इनको अरेंज करना है। तीन कॉन्सोनेंट्स है तो थ्री फैक्टोरियल आ जाएगा। ठीक है, उसके बाद पहला वोवल अंदर जाएगा तो पहले वोवल के लिए कितनी प्लेसेस है, तीन, तो थ्री आ गया। दूसरे वोवल के लिए कितनी पोजीशंस बचेंगी, दो, और तीसरे वोवल के लिए कितनी पोजीशंस बचेंगी, वन। तो इसको अगर आप सोल्व करोगे तो आंसर अब हमारा क्या आएगा, थर्टी सिक्स। थ्री फैक्टोरियल सिक्स होता है, six into three eighteen, eighteen into two thirty six. तो कितना आंसर आ गया हमारे पास, थर्टी सिक्स। ठीक है ना। अब देखो जितने भी क्वेश्चन मैंने आपको कॉम्बिनेशन और Permutation में करवाए हैं कल और आज, ठीक है, ये सारे क्वेश्चन काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। ठीक है, बिल्कुल एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से ही है, कोई भी एक्स्ट्रा आपको मेहनत करने की जरूरत नहीं है, जितना हमने किया है बस उसको ही आपने अच्छे तरीके से करना है। ठीक है, तो आज की क्लास को मैं यही खत्म करता हूँ। आई होप आप सभी को Permutation अच्छे से समझ आया होगा, फैक्टोरियल्स आपने याद कर लिए होंगे और कॉम्बिनेशन भी आपने कर लिया होगा। ठीक है, कॉम्बिनेशन को अच्छे तरीके से करना क्योंकि नेक्स्ट टॉपिक में भी इसका काफ़ी यूज होने वाला है। ठीक है, तो आज की क्लास को मैं यहीं खत्म करता हूँ। Thank you very much.